तो इसी महीने देखी Rajkumar Rao की श्रीकांत और इसी महीने एक और ट्रेलर आ चुका है Rajkumar Rao की मूवी का और इसी महीने वो मूवी भी रिलीज होने वाली है, जिसका नाम है Mr and Mrs माही, जिसका नाम ही सुन लो या फिर पोस्टर ही देख लो तो समझ आता है कि इस मूवी के अंदर क्रिकेट को एक अलग ही तरह का इंपॉर्टेंस दिया गया है, जो कि इन कैरेक्टर्स के लिए एक तरह का इमोशन है, बहुत अच्छा इमोशन। और ये सारी बातें ऐसे ही नहीं, ट्रेलर भी देखा है मैंने तो ट्रेलर के अंदर भी काफी चीजें क्लियर हो जाती है। तो माही से सबसे पहले याद आती है महेंद्र सिंह धोनी की और उसके बाद याद आती है सुशांत सिंह राजपूत की, एंड then याद आती है क्रिकेट की। अब मेरे लिए हो सकता है आपके लिए क्रिकेट पहले आता हो। Mister Mahi and Mrs Mahi दोनों का नाम पहले से ही एकदम सेम है, जन्म कुंडली वगैरह सब कुछ सेम है। इवन स्टार्टिंग का सीन देखकर भी लग जाता है कि ये कोई अरेंज मैरिज वाली सिचुएशन है जो कि बातचीत वगैरह चल रही है। तो आफ्टर that scene शादी भी हो जाती है इन दोनों की। क्रिकेट इन दोनों का इमोशन है तो क्रिकेट देखने भी जाते हैं ये दोनों। तो Rajkumar Rao की कैरेक्टर मिस्टर माही का सपना होता है एक क्रिकेटर बनने का, टीम इंडिया के लिए खेलने का, पर ये दुष्ट माँ बाप इस बॉलीवुड के अंदर जो कि इन्हें आगे बढ़ने ही नहीं देते, जो कि हम काफी मूवीज के अंदर देखते हैं, या तो इनका सिस्टम करप्ट होता है कि क्रिकेटर बनने नहीं दिया जाता, या फिर माँ बाप जो है वो मना कर देते हैं, रोक देते हैं, या कह देते हैं कि तुम अभी काबिल नहीं हो, या फिर कह देते हैं कि नहीं तुम तो फेलियर हो, फेलियर ही रहोगे। तो हाँ, घर वाले बदमाश है, क्रिकेटर नहीं बन पाता हमारा लड़का। तो मिस्टर माही की जो मिसेज है माही, जो कि अच्छा क्रिकेट खेल लेती है, तो उसी दिन जो मिस्टर माही है वो फैसला कर लेते हैं कि वो अपनी बीवी को एक क्रिकेटर बनाएंगे। पहले मुझे लगा शायद मजे मजे में, बट नहीं, एक्चुअल में चीजें सीरियस हो जाती है। और मजे की बात एक और ये है कि वो ऑलरेडी एक डॉक्टर भी है, तो एक तरह से देखा जाए तो लाइफ सेट है, पर माही ने सोच लिया है तो वो मार के रहेगा, I mean cricketer बना कर रहेगा। तो बस यही मूवी की ओवरऑल कहानी होगी, क्रिकेटर बनने तक का सफर। वहीं हम बीच में देखेंगे जो हमारे कैरेक्टर्स हैं, यानी कि मिस्टर माही, Rajkumar Rao के कैरेक्टर, उनके कुछ डैडी इश्यूज जो कि प्रोबेबली एंड तक सॉल्व हो जाए। तो कहीं ना कहीं उनके माइंड में एक ईगो है, एक रेबेलियस माइंडसेट है कि वो अपने फादर के सामने अपने आप को प्रूव करके दिखाएंगे कि मैं तो क्रिकेटर नहीं बन सका, पर मैं मेरी वाइफ को बना के दिखाऊंगा आपको और बता दूंगा कि मैं कितना काबिल हूँ। पर इस चीज से उसकी काबिलियत कैसे पता चलेगी? तो क्या सच में मिस्टर माही यही चाहता है अपनी वाइफ को एक क्रिकेटर बनाना, या फिर उसके पर्सनल ग्रजेस है अपने फादर के साथ जिन्हें वो सॉल्व करना चाहता है, या अपने आप को एक बड़ा इंसान दिखाना चाहता है, प्रूव करना चाहता है। वो जो बॉलीवुड के मेन कैरेक्टर वाला माइंडसेट होता है, सिमिलर वैसा ही कुछ। और बात रही Janhavi Kapoor के कैरेक्टर को, तो यही डाउट मन के अंदर आता है कि उसे ये स्टेप लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए, क्योंकि लाइफ तो सेट है, कि क्या वो सच में एक क्रिकेटर बनना चाहती है। और थोड़ा बहुत अगर क्रिटिकली फेरी टेल के वर्ल्ड से बाहर आकर रियल वर्ल्ड के अंदर देखे तो अक्सर ऐसा नहीं होता है कि हम हमारी हॉबी या फिर पैशन जैसी चीज़ को आगे फॉलो कर पाते हैं, और कुछ केसेस के अंदर अगर ऐसा ना हो तो ही ज़्यादा बेहतर रहता है। अच्छी बात है, अपने पैशन को फॉलो करो, ड्रीम्स को फॉलो करो, जो कि आपको अंदर से भी खुशी देगा। बट कुछ चीज़ें ना हॉबी होती है जो आपके मन को अच्छी लगती है, आपको करना पसंद है, आप उन्हें सोर्स ऑफ इनकम नहीं बना सकते फोर्सफुली, क्योंकि कोई चीज़ आपको करना पसंद है इसका मतलब ये नहीं है कि यही चीजें हर बार चलती रहेगी। कई बार चीजें स्ट्रेसफुल हो जाती है और आप एग्जॉस्टेड भी फील करते हो। अब यहाँ पर अलग अलग तरह के वेरियस माइंडसेट जो है उनका अलग अलग बिलीफ रहता है। मैं अलग तरह की बात कर रहा हूँ जो कि शायद से हमारी मेन कैरेक्टर जो मिसेस माही का कैरेक्टर है उसके माइंडसेट से रिलेट करता है। तो चांसेस यही है कि मूवी के अंदर यही होगा, अपने आप को डिस्कवर करना, अपने ड्रीम्स अपने गोल्स को चेज करना, बिगड़े रिश्ते सुलझ जाएंगे, डैडी इश्यूज जो है वो भी सॉल्व हो जाएंगे। क्योंकि ट्रेलर के स्टार्टिंग से ही चीजें ऐसी होती है कि एक एसेंस है जो कि रोमांस ड्रामा जैसी चीज लगती है कि ये तो हम काफी समय से देखते आ रहे हैं। मूवी के डायरेक्टर शरण शर्मा जो कि उनकी ये सेकंड मूवी है, पहली उनकी थी गुंजन सक्सेना, सेम एक्ट्रेस के साथ Janhavi Kapoor ने ही एक्ट किया था उस मूवी के अंदर भी, जो कि शायद से मूवी से रिलेटेड कुछ चीजें ये भी क्लियर होती है कि आखिर में इनके प्यार की ही जीत होगी, जैसा कि हर मूवी में होता है। तो ये मूवी एक रोमांस ड्रामा स्पोर्ट मूवी है, जहां स्पोर्ट्स को मूवी के अंदर कितना महत्व दिया जाएगा वो तो मूवी ही जाने और मूवी देखकर ही पता चलेगा। एक्साइटमेंट जैसी चीज के बारे में तो मुझे नहीं पता, बस देखते हैं। Rajkumar Rao की जॉलाइन, I mean Rajkummar Rao की परफॉर्मेंस और Janhavi Kapoor की भी शायद होगी तो, और उनकी लव स्टोरी, क्योंकि आजकल कहाँ ऐसे लोग मिलते हैं जो यार अपने सपनों को छोड़कर दूसरों के सपनों को पूरा करने के लिए सोचे, समझ रहे हो ना आप। तो बस हाँ, बाकी एक खास बात यह है कि ये मूवी आ रही है थर्टी फर्स्ट मई को। हाँ, थर्टी फर्स्ट मई।
क्या ये हुआ है इस सावन, बेचैनी क्यों बढ़ने लगी, पहले तो ना हुआ कभी, दिल की धड़कन बढ़ने लगी।